आपके सामने चार जेडियू जेडियू भी साथ में कॉंग्रेस है किसी ने इनका एंपॉर्मेंट के लिए क्या क्या बताई आप मुझको मैं तो सवाल करना चाहता हूँ और इस वक्त हमारा जो चुनाव चिन रहेगा गोपाल गंज में वो रहेगा कॉट खटिया चार पाई मैं हूँ आयाज अभी मैं मौझूद हूँ AIMIM के कार्याले पर यहाँ पर AIMIM के रास्टी परवक्ता वारिस पठान जी पहुंचे हुए हैं प्रेसवारता कर रहे हैं उन्होंने क्या कुछ कहा वो सारी बाते हम आपको सुनाएंगे उन्होंने कहा कि राजत की पार्टी जो बिहार में चुनाव आया है जिस तरह मुक्तलिफ सियासत पार्टी ने अपने अपने अमिद्वार को खड़ा किया यहां से इस परतबा मजलिस एत्याद मुस्लिमीन ने भी अब्दूलसलाम साब जो हमारे केंडिडर गोपाल गंच के रहेंगे लड़ रहे हैं चुनाव इ इमान साब जो हमारे बिहार अधियक्ष है उनके समर्तन से आदिर असन साब सफ्राद इंजिनियर साब सलीम बेक साब हमारी पूरी टीम जो यहां पर मौचूद है इस सब मिलकर लड़ रहे हैं चुनाव और इस मकद हमारा जो चुनाव चिन रहेगा गोपाल गंच में वो कौट खटिया चारपाई क्योंकि टेक्निकल ग्लीच की वज़े से हमको पतंग का चुनाव चिन नहीं मिला अब टेमोक्रेसी है चुनाव लड़ने का सबको अधिकार है इसी तरह मजलिस से त्याद मुसली मीन को भी अधिकार है और हमनों प्रचार कर रहे हैं कल आकरी दिन है आपके सामने चार जेडियू जेडियू भी साथ में कॉंग्रेस है किसी ने इनका एंपॉर्मेंट के लिए क्या क्या बताईया आप मुझको मैं तो सवाल करना चाहता हूं इसे आपके माधियम से सी एम थे यहां के सबसे फर्स्ट मगर ये जो सो कॉल्ड सेकिलर लोग है इनका भी परदाफाश होगे आपके सामने हैं तमाम इनका हम चुनाओ लड़ेगे हम भी चाहते हैं कि हमारे माइनोरिटी जो है हमारे दलीद भाई हमारे मुसल्मान भाई मजलूम भाई सब मिलकर देखो मजलिस के पर्चम तले आये सब और अपने वोटों का अक्तितार यूज करके जिता है हमारे को हमारा उम्मीदवार जब जीतेगा तो यकिन वानी हमको जो यहां पर तकलिफ है हमारा एजेंडा भी है आज यहां पर एक बारिश आती है पुरा गोपाल गंज भी जात यह है कि हम यहां पर एक अच्छा ट्रॉमा सेंटर बनाएं कि युनिवर्सिटी को यह नहीं हमको युनिवर्सिटी यहां पर बनाना है दूसरा अगर आप देखो शुगर मिल्स भी जो थी उसका भी बंद हो गई है ग्रेजिवेशन डिग्री इसका जो युवाओने मुझ को अच्छा को तीन साल लगता है सैशन कंपलीट करने में क्य Авसा कि अगेपट आ और उसकी को इसकी कि तरफ ध्यान नहीं देना पाड़ाई की तरफ धियान दिया ना पबलिक हेल्थ की तरफ धियान दिया है मगर मजलिस इत्याद रुमस्त्री मिन चाहती है कि अगर हमारा प्रत्याशी इंशाललाओ चीज़ चीट के आता है सोला हजार बच्चे हमारे यहाँ पर तिलंगना में फ्री में पढ़ते और टॉप क्लाश स्कूल जिसमें सिर्फ मुसल्मान ही नहीं हमारे सिख भाई के, क्रिश्चन भाई के, हिंदू भाई के, तलीद भाई के तमाँ वर्क के लोग महाँ पर एजूकेशन असिल करते हैं लेट अब्दूल गफा गफूर साब माईनोरिटी से उनके बात से मुझे बताईए हैं अपर माईनोरिटी क्या रेप्रेसेंटेशन अरे उनकी ही फैमेली के उनके पोतों को टिकेट नहीं दिया गया या से क्यों माईनोरिटी नहीं देना है बात नमबर दो सीवान यहां से 25 किलोमेटर की दूरी पर है शाब पुतिन साब कद्दावर नेता जो एक दो टम हमेले रह चुके पांच मरतबा एंपी रह चुके सीवान से आरजेडी से लड़े उनका इंतिकाल हो गया करोना काल में दिल्ली में सब थे मौझूद आरजेडी के वरिश्ण नेतावा मौझूद थे लेकिन यकीन मानिये एक भी वाहिद आदमी ना उनके जनाजे में गया ना उनके घर पे यादत के लिए गया ना उनकी फैमिली से संपर्क किया अरे अगर मैं किसी के साथ पांच महिना भी अगर रह जाओं तो मेरा फर्स बनता है कि उसके हाल चाल पुछना किस तरह से हैं आप क्या हैं आप और एक इंसान जिसने फाउंडर मेंबर जो था अरजेडी का ऐसा चाबास शाप उदिन साप उनको अल्ला जड़ मगफिरत फरमाया उनकी जन्नत फुर्दौस माला साला मकाम दरजात बुलंदका फरमाये शाप उदिन सापके हम यह दूआ करते हैं उनको साइडलाइन करती हैं कुछ नहीं उनके अबदुलगफूर सापके नाम पर मुझे बताई य आज को युनिवर्सिटी है उनके नाम पर कोई रस्ता है उनके नाम पर कोई एर्पोर्ट ट्रेन स्टेशन कुछ नहीं है इनके नाम पर माइनोरिटी के खिलाफ पूरी तरह से यह सरकारों ने युद्ध छेड़ दिया